तो किया आप जांते हैं कि PUBG Mobile वापस आने वाला था वो अभी नहीं आने वाला है क्योंकि PUBG Mobile अब PUBG Mobile इंडिया नहीं रहा अब वो हो चुका है Battleground Mobile India Battleground Mobile इंडिया के trailers और उसके official channel Instagram handles सब भी active हो चुके है और यह सारी चीज़े काफी ज़्यादा अमेजिंग और काफी ज़्यादा अच्छी लग रही है बहुत सारे गेमर्स को पर यह इतनी अच्छी भी नहीं है क्योंकि प्राइविसी पॉलिसी बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट कर दे गई है गवर्मेंट के तरप से और फिर गेमिंग जो ये PUBG बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया रहा है वो नहीं चाहते कि डबल से भी बैन हो जाए ये चीज इसलिए इसकी प्राइविसी पॉलिसी को काफी जाधा strict कर दे गया है तो क्या क्या प्राइविसी पॉलिसी में strict direction आई है वो मैं आपको बता देता हूँ अगर आप 18 प्लास है तो आपको कोई भी restriction की परवाद नहीं करने चाहिए आप अपने सिम्मिदारी पे इस game को खेल सकते हो पर आग अगर 18 प्लस नहीं हो आपका अच्छे से development नहीं हो है मैं ऐसा नहीं बूलता क्योंकि 18 प्लस के नीचे जो भी रहते हैं उनका body development होने वाला रहता है इन-game purchasing में आपको या फिर खेलने के लिए अपने father और mother का number देना पड़ेगा या घर वालों का number देना पड़ेगा आपको उसी के साथ आप इसमें 7000 से जाथा purchase नहीं कर सकते एक दिन में यह सारे kite के लिए set किये गए है और यह काफी अच्छी भी बात है कि एक game पे ऐसी restriction लगाई गी है क्योंकि बाकी की game पे तो ऐसी restriction कुछ रहती ही नहीं है जैसे just like free fire इस पे कोई भी किते देर भी खिल रहा है तो यह हमारे वीडियो को topic नहीं है सिर्फ मैं आपको यही बताना चाहता था कि किती ज्यादा privacy policy इस पे इंपीट यानि इंपूर्ट की गी है यानि इस game को अभी यह कभी बैन नहीं हो सकता यह भी आप बोल सकते हो तो यह काफी अच्छी चीज़ है कि आपको कैसे लगी मुझे comment करके जरूर बताना और यह वीडियो में आपको कुछ भी गलती लगती है मुझे वह भी comment करके जरूर बताना और आप यह वीडियो अच्छी लगती तो वीडियो को like करना अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सस्क्राइब करना ये सारी चीज़े आपको क्या करना आपको मालूम है आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएंगी और पब्जी मोबाल एडिया वापस आ जाता है उसकी प्री रेजिस्ट्रेशन की थैंक्स फॉर वाचिंग